दोस्तों, दसवीं पास भी अगर आपका भी सपना है केंद्र सरकार यानी सेंट्रल लेवल पे जॉब करना, तो ये बहुत ही शानदार भर्ती निकल कर आ चुकी है ऑफिस अटेंडेंट की। जी हाँ दोस्तों, अप्रोक्स पैंतीस हज़ार स्टार्टिंग सैलरी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, सारा अलाउंसेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा, हाउस रेंट, डीए, पीए सब चीज़ मिलेगा। तो ये सैलरी बहुत ही ज़बरदस्त है, दसवीं पास के लिए ये शानदार भर्ती आपकी होने वाली है। और ये वैकेंसी निकल कर आ रही है फ्रेंड्स नाबार्ड से, National Bank for Agriculture and Rural Development. ये केंद्र सरकार की एक बहुत बड़ी संस्था है और इसी के अंतर्गत जो है ये वैकेंसी आपको जो है निकाली गई है। अब हम आपको बताते हैं इस भर्ती के बारे में, कब से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होगा, इसमें कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं, एज लिमिट क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस। इसमें दो फेज में आपका एग्जाम होने वाला है, दोनों फेज के बारे में बात करेंगे। एक प्री एग्जाम होगा और मेंस एग्जाम होगा। देखिए ज़बरदस्त वैकेंसी है तो इसीलिए एग्जाम भी ज़बरदस्त यहाँ पे होने वाला है। दो फेज अक्सर देखा जाता है ग्रुप सी में जितनी वैकेंसी आती है फ्रेंड्स और ऑफिस अटेंडेंट की खास करके, तो उसमें एक ही एक ही मतलब फेज एग्जाम में आपका सिलेक्शन हो जाता है, लेकिन यहाँ पे दो फेज में एग्जाम होगा और ऑल इंडिया वैकेंसी है। आप किसी भी राज्य से आते हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और नंबर ऑफ पोस्ट भी अच्छे खासे हैं। चलिए जानते हैं इस भर्ती के आवेदन कब से स्टार्ट होंगे और कब से कब तक आप लोग फॉर्म भरेंगे। देखिए यहाँ पे ये वैकेंसी का शॉर्ट नोटिफिकेशन है, National Bank for Agriculture and Rural Development, यहाँ पे मुंबई में इसका हेड ऑफिस है और यहाँ पे इसका ऑफिस अटेंडेंट जो है ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी है और यहाँ पे ऑल इंडिया के ऑर्गेनाइजेशन या कोई भी बंदा है वो जो है यहाँ पे आवेदन दे सकता है। और NABARD is an all India apex organisation wholly owned by government of India. यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो है ये ऑन किया जाता है फुल्ली। नाबार्ड जो है एक ऑर्गेनाइजेशन है, अपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है। और यहाँ बताया गया है कि only online application from Indian citizen having necessary, तो जो भी क्वालिफिकेशन फुलफिलमेंट करते हैं वो जो है इंडियन सिटीजन यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन मोड में। वैकेंसी की बात करें तो 108 पदों पर वैकेंसी है, ऑफिस अटेंडेंट के पोस्ट हैं। इसमें एज लिमिट 1 अक्टूबर 2024 को आपका उम्र जो है 18 से 30 वर्ष के बीच रखा गया है। मिनिमम 18 वर्ष, मैक्सिमम 30 वर्ष आपकी उम्र सीमा है, तो फॉर्म भरेंगे। यहाँ पे अपर एज में छूट भी मिलता है, हम आगे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आपका जो क्वालिफिकेशन है वो टेंथ पास होने चाहिए, ओनली टेंथ, ना हायर क्वालिफिकेशन नहीं होना चाहिए। ये विशेष ध्यान दीजिएगा, जैसे बहुत लोग ट्वेल्थ पास हैं या ग्रेजुएशन पास हैं, वो नहीं होना चाहिए। अगर कोई हायर क्वालिफिकेशन किया हुआ है टेंथ के बाद तो वो फॉर्म नहीं भरेगा, वो एलिजिबल नहीं है। ऑलरेडी नोटिफिकेशन में ऐसा लिखा गया, मैं भी आपको दिखाऊंगा। अब यहाँ पे सैलरी जो है ग्रॉस आपको बताया गया पैंतीस हज़ार आपको है और ऑनलाइन जो इसका स्टार्ट होगा वो 2 अक्टूबर से लेकर 21 अक्टूबर 2024 तक फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो 2 अक्टूबर को हम एक अलग प्रॉपर वीडियो ला देंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है स्टेप बाय स्टेप। और यहाँ बताया गया कि डिटेल एडवर्टाइजमेंट जो है आपका state wise vacancy, educational qualification, age, application fee, selection process, ये जो है आपका 2 अक्टूबर को ही पब्लिश किया जाएगा नाबार्ड की Official Website पे। अभी फ़िलहाल हम जो है आपको डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में पूरा चर्चा कर देते हैं।
आ, मैं जो पुरानी वैकेंसी आई थी, इससे पहले भी ऑफिस अटेंडेंट की वैकेंसी आ चुकी है इस मतलब डिपार्टमेंट में, तो उससे रिलेटेड जो पहले नोटिफिकेशन आए थे सिलेक्शन प्रोसेस, वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ ये पुराना नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग मैं सारी जानकारी बताता हूँ। फिलहाल अगर कुछ भी चेंजेस होते हैं तो हम अलग से वीडियो आप लोगों को बनाते हैं, बनाएंगे दो अक्टूबर को, जैसे नोटिफिकेशन आएगा। अब देखिए यहाँ पे बोला गया कि आप जो है मैट्रिक पास होने चाहिए, क्वालिफिकेशन मैंने ऑलरेडी बताया है आपको। और यहाँ पे बताया गया एक चीज़ और कि आपको जो है वहाँ का लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए, जिस भी ऑफिस मतलब स्टेट से आप फॉर्म भरना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे वैकेंसी जो है ना स्टेट वाइज निकलती है। जैसे 108 वैकेंसी है ना, तो अलग-अलग स्टेट वाइज ये लोग वैकेंसी को शो करेंगे कि कहाँ कितनी वैकेंसी है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ पुराना नोटिफिकेशन में, जैसे ये बहुत पहले वैकेंसी आई थी 2019 में। 2019 में जो वैकेंसी आई थी तो इस प्रकार से टेबल बना था और यहाँ पे बताया गया था कि किस राज्य में कितनी वैकेंसी है। फिलहाल ये पुराना नोटिफिकेशन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उस समय जो है तिहत्तर वैकेंसी थी, इस बार 108 वैकेंसी जो है निकाली गई है। तो इस तरह से टेबल बनेंगे और जिस भी राज्य से फॉर्म भरना चाहते हैं उस राज्य का लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, ये ऑलरेडी गाइडलाइंस में जो है लिखा हुआ है। और लोकल लैंग्वेज का प्रोफेसी टेस्ट भी आपसे होगा, तो वो विशेष ध्यान दीजिएगा, यानी गलत सलत कुछ भी आपने चूज कर लिया और आगे बढ़ गए, फिर आपको आगे चलकर दिक्कत हो जाएगी। तो ये चीज़ विशेष ध्यान देना। यहाँ लिखा हुआ है should be a domicile of the state coming under the regional jurisdiction of the region office the which she applying for, मतलब जिस भी मतलब रीजनल के लिए आप फॉर्म भर रहे हैं वहाँ का जो है आपका जो है डोमिसाइल हो, होना ज़रूरी है और साथ साथ वहाँ का लैंग्वेज भी जानना ज़रूरी है। अब यहाँ पे आपको बताया गया है, जो मैंने आपको पॉइंट बताया कि ग्रेजुएशन या इससे आगे टेंथ के टेंथ से आगे आपका जो है एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन, हायर क्वालिफिकेशन नहीं होना चाहिए, वही लोग फॉर्म भरेंगे। तो यहाँ देखिए लिख दिया गया है possessing graduation and higher qualification, मतलब candidates possessing graduation and higher qualification are not eligible to apply. तो यहाँ दिख रहा है ना, वो एलिजिबल नहीं है। और यहाँ बोला गया applicant will be required to give self declaration in this regard in online application at the time of appointment या as demanded by the bank. मतलब क्या कि ये आपको सेल्फ डिक्लेरेशन देना है कि आपने जो है कोई ग्रेजुएशन या हायर क्वालिफिकेशन जो है नहीं कर रखा हुआ है। अगर आप किए रहेंगे तो अगर जांच हो जाती है, पता चल जाता है, तो आपको उसी समय निष्कासित कर दिया जाएगा वैकेंसी से, या रद्द, आपकी कैंडिडेचर को भी रद्द किया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और अगर कोई एक्स सर्विसमैन है तो वो भी एटलीस्ट टेंथ ही पास हो और कम से कम पंद्रह ईयर्स का जो है डिफेंस सर्विस जो है वो यहाँ पे किया हो, और इसके अलावा जो है वो ग्रेजुएशन नहीं किया हो आउटसाइड किसी आर्म फोर्स में, वही वहाँ पे फॉर्म को भरेगा। तो ये सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास के लिए यहाँ पे जो है ये एलिजिबिलिटी रखा गया है। अब यहाँ पे मैंने बताया कि अपर एज में छूट होता है, तो अठारह से तीस वर्ष मैंने आपको बताया, और एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को आपको जो है गणना किया जाएगा डेट ऑफ बर्थ को। अब इसमें अपर एज में छूट मिल रहा है पाँच साल एस सी एस टी को और यहाँ पे ओबीसी को तीन साल, तो इस तरह से पैंतीस वर्ष हो जाएगा, अठारह सौ पैंतीस वर्ष एस सी एस टी के लिए, और ओबीसी का उम्र सीमा यहाँ पे हो जाएगा अठारह से लेकर तैंतीस वर्ष तक। तो ये आपकी उम्र सीमा है। विकलांग कोई है तो उनका उम्र अलग अलग कैटेगरी वाइज दे रखा है, एक्स सर्विस मैन है तो उनको अलग अलग कैटेगरी वाइज दे रखा है, विडो डिवोर्स वुमेन है तो दस ईयर्स का है, और इसके अलावा यहाँ पे ऑर्डिनरी है domicile state of Jammu Kashmir का कोई है इतना से इतना के बीच, तो उनका जो है पाँच ईयर्स का एज में छूट यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म भरना चाहते हैं उनको मेरा जो है सलाह है कि आप एक बार अपना जाति सर्टिफिकेट लेटेस्ट वाला जरूर बनवा के रखेंगे। फॉर्म भरते समय आपसे मांगा तो नहीं जाएगा, लेकिन आगे चल के आपसे मांगा जाएगा कि फॉर्म भरने से पहले आपने जो जाति सर्टिफिकेट ओबीसी ईडब्ल्यूएस जो आपने करवाया था वो आप हमें दिखाइए। अगर कोई ईडब्ल्यूएस का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो अपना ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट फॉर्म भरने से पहले ही बनवा के अपने पास रखेंगे। अब बात आती है मेन प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो देखिए मैंने बताया था कि दो फेज में एग्जाम होगा, उसके बाद से आपका लैंग्वेज प्रोफेंसी टेस्ट होगा, एलपीटी जिसको बोलते हैं, यानी तीन फेज हो गया। तो ये, ये वाला फेज सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है एलपीटी, और बाकी जो है ये भी आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है, और ये आपका मेंस एग्जामिनेशन है। अब देखिए यहाँ पे जो आपका प्री एग्जाम होगा उसमें बताया गया कि 90 मिनट आपको समय मिलेंगे, 120 क्वेश्चन 120 मार्क्स के सॉल्व करने हैं। टेस्ट ऑफ रीजनिंग 30 क्वेश्चन, इंग्लिश लैंग्वेज के 30 क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस के 30 क्वेश्चन, न्यूमेरिकल एबिलिटी के 30 क्वेश्चन। इस तरह से आपको मैक्सिमम जो है इस तरह से एक क्वेश्चन एक मार्क्स आपको मिलेंगे। वन बाई फोर्थ का निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे आपका रहने वाला है। इसके बाद से आपका मेंस एग्जाम होगा। मेंस एग्जाम में बताया गया टेस्ट ऑफ रीजनिंग 35 क्वेश्चन, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 35 क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन, इंग्लिश लैंग्वेज के 35 क्वेश्चन, डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ मार्क्स और 120 मिनट यहाँ पे आपको मेंस में देखने को मिलेगा। अब यहाँ बताया गया कि आपका जो प्री एग्जाम और मेन एग्जाम होगा उसका जो है इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में आपका क्वेश्चन पेपर रहेंगे। इंग्लिश और हिंदी को छोड़ के स्पेशल, अब हिंदी विषय है तो हिंदी में ही रहेगा ना, और अंग्रेजी विषय है तो अंग्रेजी में ही उसका क्वेश्चन रहेगा, तो इन दोनों को छोड़ के। अब यहाँ बोला गया था preliminary examination is only qualifying in nature, जो प्री एग्जाम है वो भी जो है क्वालिफाइंग इन नेचर है, and it is meant to serve as a screening test, screening test के लिए सर्व माना जाएगा। अब यहाँ पे जो आपका कॉलिंग रेशियो है मेंस एग्जाम में बैठाने का, मेंस एग्जामिनेशन का जो कॉलिंग रेशियो है वो one point one by two five based है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जितनी वैकेंसी है उसका 25 गुना आप कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे आपको दिया गया है। अब यहाँ पे आपको बताया गया है कि similarly only such candidates who score cut off marks या above in the mains examination will be shortlisted for selection. यानी ये जो मेंस एग्जाम है इसमें आप अच्छा स्कोर करेंगे तो आप शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे फाइनल जो सिलेक्शन है उसमें। लेकिन इसमें भी आपको अच्छा खासा स्कोर करना ही होगा, क्योंकि इसमें भी फाइट होगा, तभी तो आपका वन बाई, अ, मतलब पच्चीस गुना कैंडिडेट्स के लिस्ट में आप शामिल होंगे, समझ रहे हैं ना। अब वैकेंसी 108 है इंटू आप 25 करेंगे तो सोचिए कितना, लगभग लगभग 1000 के आसपास जो है, सॉरी 2000 के आसपास जो है यहाँ पे कैंडिडेट्स को ये लोग जो है क्या करेंगे, कॉल कर रहे हैं, अ, 2000 नहीं 2500 के आसपास। तो यहाँ पे आपको अच्छा स्कोर करना होगा तभी तो आप 2500 के लिस्ट में आएंगे, क्योंकि यहाँ पे फॉर्म गिरेगा मान लीजिए लाख डेढ़ लाख, तो वहाँ से 2500 कैंडिडेट्स को ये लोग शॉर्टलिस्ट करेंगे मेंस एग्जाम में, तो आपको अच्छा खासा स्कोर करना होगा। अब यहाँ पे जो है निगेटिव मार्किंग मैंने आपको बताया वन बाई फोर्थ का है दोनों एग्जाम में, प्री और मेंस दोनों में आपका वन बाई फोर्थ का निगेटिव मार्किंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ देखिए लिखा हुआ है L P T will be, uh, will of qualifying type, ये सिर्फ क्वालिफाइंग टाइप है और candidates not proficient in the official language would be disqualify. अगर आप उस राज्य से अप्लाई किए हैं, उस राज्य का आपको जो भी लैंग्वेज है नहीं पता है तो आपको जो है डिसक्वालीफाई यहाँ पे कर दिया जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको फॉर्म भरते समय स्टेट चूज करना है और स्टेट चूज करते ही समय आपको ये कंफर्म कर लेना है कि वहाँ का लोकल लैंग्वेज आपको आती है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन है फ्रेंड्स, आई होप आप लोग समझे होंगे। थोड़ा सा मैं आपको एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बता देता हूँ कि आपका एप्लीकेशन फ़ी क्या लगने वाला है फॉर्म भरने के लिए, और सैलरी मैंने आपको ऑलरेडी बताया। यहाँ पे आपको देखिए dearness allowance, local compensatory allowance, house rent allowance, grade allowance, ये तमाम अलाउंसेंस जो है आपके यहाँ पे मिलते हैं और सैलरी मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया है। फॉर्म भरते समय photograph, signature, left thumb impression और हैंड रिटर्न डिक्लेरेशन, ये वाला रिटर्न डिक्लेरेशन आपको अटैच करना है लिख के। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पे एस सी, एस टी, विकलांग, एक्स सर्विसमैन को पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ी है। बाकी जो कैंडिडेट्स हैं जैसे कि आपका O B C, E W S, general, उनको साढ़े चार सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे देना होगा फॉर्म भरते समय ही। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी फ्रेंड्स। जैसे इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा दो अक्टूबर को हम आपको डिस्कस करके बताएंगे। साथ ही साथ हम आपको फॉर्म भरने का भी तरीका बता देंगे आ, जो यहाँ पे आएगा। अब यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज किस राज्य का क्या है वो यहाँ पे आपको देखना होगा। आप जिस भी राज्य से अप्लाई करना चाहते हैं उस राज्य के लिए अप्लाई तो कर सकते हैं, लेकिन वहाँ का ऑफिशियल लैंग्वेज आपको पता होनी चाहिए जो कि ऑलरेडी यहाँ पे दे रखा हुआ है। कोई एक लैंग्वेज, जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश में यहाँ पे हिंदी बोली जाती है तो आप उत्तर प्रदेश अप्लाई करिए, आपको हिंदी अगर पता है तो। देख रहे हैं ना, जम्मू में उर्दू और इंग्लिश है तो उर्दू आती है तो उर्दू, इंग्लिश आती है तो इंग्लिश से भी आप फॉर्म को भर सकते हैं। तो ऐसे अब जो भी आप राज्य चूज़ करेंगे उसका जो है लैंग्वेज टेस्ट आपसे लिया जाएगा, समझ रहे हैं ना, वहाँ का जो भी है। तो I hope आप लोग समझे होंगे। और एग्जामिनेशन सेंटर भी आपके अपने ही राज्य में मिलेंगे। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि मुंबई हेडक्वार्टर इस मतलब इसका तो हमें क्या मुंबई जाना होगा, नहीं, आपका जिस राज्य में फॉर्म भरेंगे उस राज्य के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको देखिए उत्तर प्रदेश में इतने सारे एग्जाम सेंटर बनाए गए हैं लोकल।
इसी तरह से बिहार है, हर जगह का जो है अलग अलग जो है आपको एग्जामिनेशन सेंटर देखने को मिल जाएंगे। आप जहां चाहें वहां एग्जाम सेंटर ले सकते हैं। फॉर्म भरते समय आपसे पूछ लिया जाएगा एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में। और मेंस एग्जामिनेशन का एग्जाम सेंटर आप देख सकते हैं आपके अपने ही जो है राज्य में देखने को मिल सकता है। तो I hope आप लोग पूरी इन्फॉर्मेशन समझेंगे इस भर्ती के रिगार्डिंग। आपके मन में और भी कोई भी डाउट्स है, comment है, comment बॉक्स में पूछेगा। जैसे इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा हम प्रॉपर उस समय भी आपको वीडियो बना के बता देंगे। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।